दोस्तों वीडियो में हम लोग इन डेप्थ में एनालिसिस करेंगे S B S versus N M L के बीच, जो दोस्तों होगा आज का दिन का पहला मैच ट्रिनिदाद टी टेन का। आई होप लास्ट मैच में अंसिल नेट में हमारे लिए बहुत अच्छा काम किया होगा। हमने डिफरेंशियल उनको लिए थे, शायद 10-15 परसेंट सिलेक्शन था। मैंने वीडियो में बार बार बोला था, रीजन आपको बताया था, एक बार फिर से एक्सप्लेन कर रहा हूँ। जाइड गुली लेफ्ट हैंडेड बैटर, ज़्यादा अटैकिंग क्रिकेट खेलता है, तो अंसिल नेट उनके अगेंस्ट बेटर क्रिकेट करा सकता है। और उस टीम के पास डिजन चार्ल्स भी था लेफ्ट हैंडेड, तो वो प्ले में आया था ट्रिक। आई होप इस मैच में कुछ ना कुछ निकल के आएगा। जब हम लोग मिलकर डिस्कस करेंगे हमें पता चल जाएगा कौन से प्लेयर्स इस मैच में निकल के आ सकते हैं। अगर प्लेयर्स नहीं निकल के आए तो हम लोग इन्वेस्टमेंट कम करेंगे या फिर नहीं करेंगे। अगर प्लेयर्स निकल के आता है डिफरेंशियल तो हम लोग थोड़ा रिस्क लेके इन्वेस्ट कर सकते हैं। चलो एनालिसिस करते हैं इस मैच का। इस मैच के रिलेटेड सभी अपडेट्स, डेमो टीम वगैरह कुछ भी और एड एड ऑन लगा, मतलब जो मैं आपको दे दूंगा प्रोवाइड वो तो हो जाएगा। उसके साथ अगर कुछ मुझे सही गलत लगे तो वो आपके साथ शेयर करूंगा टेलीग्राम पे। मंडे से स्टार्ट होगा Spain T ten. I try my best कि मैं उस सीरीज़ को कवर करूं। और जो मेरा मोटिव है मैं आपको क्लियरली बता रहा हूँ, स्पेन टी टेन नहीं है मेरा मोटिव है दोस्तों एसोसिएट कंट्री, जैसे कि ट्रिनिदाद नहीं अभी चल रहा है ना, नमीबिया, रवांडा, उगांडा, तंजानिया, उनकी सीरीज, ऐसे एसोसिएट कंट्रीज हुआ, या फिर वोमेन्स की सीरीज हुआ, Malaysia women, Hong Kong women, Nepal women, ऐसे वोमेन्स की सीरीजेस के कवरेज करूँ। तो सपोर्ट करना, मिल के विन करते हैं। चलो एनालिसिस करते हैं, लाइक करके स्टार्ट रखना and Telegram for final update for future update. साढ़े नौ में ये मैच स्टार्ट होगा और यहाँ पे वेदर कभी कभार बिगड़ जाता है, ठीक है। मैं आपको वेदर अगर बिगड़ गया तो अपडेट दे दूंगा टेलीग्राम पे, क्योंकि टोबागो बेसिकली ऐसे ऐसा कंट्री है ना, नहीं वेस्ट इंडीज़ का जितने भी आइलैंड है ना ऐसे होते हैं, यहाँ पे अचानक से बारिश आता है। पिच स्टैट्स में Shaw Park Tobago hundred run मुश्किल से बन रहा है, बहुत मुश्किल हो रहा है यहाँ पे रन बनाना। सोलह मैचेस डन, दस बैट फर्स्ट चेजिंग ने चार विन किया और दो मैच एबंडन रहा है, ठीक है, जो स्टार्टिंग ऑफ द सीरीज था। एस बी एस से लॉस्ट वन, लॉस्ट वन, ठीक है। प्रोबेबल बैटिंग में जुबारी मिल्स, अब ये ओपनर नहीं है, नहीं है, नहीं है यार, ये ओपनर नहीं है, ये लास्ट मैच में कैसे आ गया था समझ नहीं आ रहा है। बट आप अगर एक्सपेक्ट करते हो कि ये फिर से ओपन करेगा, आपको गलत लगता है, मत सोचो ऐसा, ठीक है। और बट हाँ बॉलिंग करा सकता है, क्योंकि लास्ट मैच में डिसेंट बॉलिंग किया था, बॉलिंग कर सकता है, ऐसे नहीं कि करेगा बट कर सकता है। इनके पास बहुत सारे बॉलिंग ऑप्शन है। डैनी विलियम्स उन्नीस, अभी के लिए कैप्टन बनेगा डिलॉन डॉगलस, बहुत ही बढ़िया पिक लग रहा है। डिलॉन डॉगलस, टेरेंस हिल, ये दो सबसे बेहतरीन प्लेयर लग रहे हैं। और डैनी विलियम्स लास्ट मैच में विकी प्लस ओपन किया, तो चलो इसको रख सकते हैं हम लोग विकी सेक्शन से, इसको रख लेना अपनी टीम में, मस्ट पिक है। आ, इसको रोटेट करना, लास्ट मैच में टू डाउन खेला था और ये बैट घुमा रहा है, बहुत जोर का बैट घुमा रहा है, छक्का लग रहा है बैट से। Must pick player, captain vice captain pick, ठीक ठाक चॉइस, ठीक है।
नंबर वन और ठीक ठाक चॉइस नंबर टू होगा जेसी बूटान ओके एंटोनी प्रोविडेंस और इमरान खान, अनिल खान तो अब नहीं लूँगा, अब शायद ये ओपन करे। इग्नोर करना सही होगा। एक्चुअली मैं कपिल भाई ने बोला था मुझे कि मैं एंथोनी प्रोविडेंस और अनिल खान को सेल करूँ। इवन मैंने भी डाउट किया था इनका ओपनिंग शायद चेंज होगा। एग्जैक्टली हुआ भी था। जाओ टेलीग्राम पे जाओ, देखो फटाफट से, मैंने लिखा था इनके रेगुलर ओपनर ये दो बंदे हैं, बट ओपनर चेंज है, मुझे कंफर्म नहीं लग रहा है क्योंकि परफॉर्मेंस ये दे नहीं पा रहे थे ना, बहुत स्लो क्रिकेट खेल रहे थे और एग्जैक्टली वही हुआ था। तो कपिल भाई ने बोला भी था, मैंने सेल नहीं किया एक्सचेंज पे, मुझे अभी भी दुख हो रहा है उस बात का। अच्छा मुनाफा आता है, रिस्क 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 लेना पड़ता है थोड़ा बहुत। लीच समझ नहीं आ रहा है बॉलिंग क्यों नहीं कर रहा है। पहला मैच में 1.3 ओवर चौदह रन एक विकेट, अगले मैच में दो छः एक। दोस्तों बॉलिंग अच्छा कर रहा था इसने, बॉलिंग अचानक से बंद कर दिया। तो ऐसा कभी भी किसी भी दिन हो सकता है कि जबारी मिल्स बॉलिंग ना करे, डिलोन डगलस का ओवर कट हो जाए और ये बॉलिंग करने लगे कैलोन लीच। शेफर्ड शेफर्ड ये भी बहुत बुरा बॉलिंग नहीं किया था, बट लीच तो बहुत अच्छा बॉल कर रहा था। जेरस जगस तो बॉलिंग हंड्रेड परसेंट कराएगा। अकीम चैंडलर लास्ट मैच में मैंने बाई किया था और डर गया था दोस्तों, देखो दो ओवर में तीस रन जीरो, कुछ नहीं पॉइंट्स दिया था, बट इसने एक कैच लिया था और एक रन आउट किया था, बारह पॉइंट और इधर आठ पॉइंट, और इस इनका बाई का रेट था कुछ बारह से चौदह के करीब था। और दोस्तों पॉइंट हमारे लिए प्रॉफिटेबल थे, बट ये होता है ना कि जो समय <laughs> समय बलवान, तो वो क्या होता है कि पहलवान सब गधा भी पहलवान, ऐसा कुछ होता है ना, वो हो गया था क्योंकि इसने कुछ पॉइंट्स नहीं दिया था, बट स्टिल हमने प्रॉफिट निकाल लिया था फील्डिंग से। तो ऐसा रोज रोज़ रोज़ होगा नहीं, तो मैं भी क्रेडिट नहीं लूँगा उसका। चलो लकीली हमने सेव सर्वाइव कर लिया। Opening bowling Dillon Douglas, Akeem Chandler, J Mills. Death में टेरेंस हिंस, चेरस जगेसर और अकीम चैंडलर करते हुए दिखेंगे। चैंडलर डेथ में करा रहा है तो मैं शायद बॉल फर्स्ट जरूर रखूँ, चेरस जगेसर रखना जरूरी, हिंस जरूरी है, डॉगलस ऐसे भी रखना है और डॉगलस शायद मेरा कैप बीसी भी बनेगा। जे मिल्स, जे मिल्स के साथ रोटेट ड्रॉप कर सकते हो। सीरीज से पहले के प्लेयर्स के रिकॉर्ड रिव्यू कर सकते हो, बिंदास यहाँ पे आना, रिकॉर्ड रिव्यू करना। जबारी मिल्स लास्ट ईयर बारह मैच में दस ओवर डाला था, सात विकेट, मतलब इसको विकेट मिल जाता है समहाउ, ये बात है, ठीक है, इसको विकेट मिल जाता है। मार्क दियाल अगर खेलेगा तो ये बॉलिंग करेगा और ये ओपन भी करेगा। जबारी मिल्स का रोल रिड्यूस देख लो, रिव्यू कर लो, समझ लो। आता हूँ एन एम एल, इन्होंने सिर्फ एक हारा, बाकी सब मैच विन किया, तो ये टीम तगड़ा है दोस्तों। और ओपोनेंट के पास Jabari Mills off spin bowler है और इनके पास तगड़ा बैटर जाहिद गुली, जैसे कि अंसिल नेट था, जबारी मिल्स कुछ ऐसा प्ले में आ सकता है इस मैच में, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। जाहिद गुली twenty nine forty eight एक सौ सात उन्नीस परफॉर्मर है दोस्तों। जाहिद गुली मस्ट भी प्लेयर है और इसको ही अटैक करने के लिए ऑफ स्पिन को लाया जाएगा। कमिल पुरान अच्छा बैटिंग कर रहा है और ये बेसिकली बॉलिंग करते नहीं है, बीच में कर रहे थे, बट ये बैटर है, ठीक है। कमिल पुरान रखना जरूरी है, जाहिद गुली रखना जरूरी है। टियोनो वेबस्टर जो कैप्टन वाइस कैप्टन पिक रहेगा, लास्ट दो मैच में फ्लॉप है बट क्वालिटी वाइज बहुत ही सॉलिड है, टीम में रखना भी जरूरी है। डीजन चार्ल्स बॉलिंग करा रहा है और ये अच्छा बॉल कर रहा है और ये अच्छा बैट भी कर रहा है। ये करेंगे लेफ्ट हैंडेड बैटिंग और वेबस्टर कराएगा right handed batting. Kamil Pooran right और लेफ्ट जाहिद गुली, बहुत ही सॉलिड बैटिंग ऑर्डर लग रहा है। इनके पास लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स कौन है?
ध्यान दो ध्यान दो, अच्छे से ध्यान दो, इनके पास कोई लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है ही नहीं। इनके पास off break off spin bowler है, डिलन डॉगलास लेग स्पिन भी करा लेता है, जबारी मिल्स ऑफ स्पिन है। और दोस्तों यहाँ पे कौन है, कहाँ गया, जेरस जगेसर हो गया, अकीम चैंडलर हो गया left arm first, Kilon Leach मुझे लगता है बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं इस मैच में, टेरेंस इन राइट आर्म मीडियम, मतलब कोई लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स नहीं है, मतलब बाहर बॉल जाएगा नहीं। तो टियोन वेबस्टर या फिर कमील पुरान से आपको बड़े स्कोर बनते हुए दिखेंगे compare to Zaid Gully and Dijon Charles. तो मैं शायद वेबस्टर को ही कैप्टन बना के जाऊँ इस मैच में, बहुत ही सॉलिड लग रहे हैं मुझे as a player. Michael Govia last match में दो ओवर डाला था, बट इनका कंसिस्टेंसी नहीं है ओवर के साथ। अगर देखोगे इनके पास कितने लेफ्टी है, एक लेफ्टी है जवारी मिल्स जो आउट हो जाएंगे जल्दी, डैनियल विलियम्स भी लेफ्टी है, मतलब ओपनर दोनों लेफ्टी है, तो एक हाई चांसेस है कि यहाँ पे ब्रायन चार्ल्स या फिर ये आ, कौन आ, माइकल गोविया से कोई एक पावर प्ले में डालेगा, हंड्रेड परसेंट चांस है। क्यों निसाक बॉलिंग करेंगे राइट अप मीडियम, अच्छा बॉलर है क्यों निसाक, विकेटलेस जा रहे बट बॉलर अच्छा है, ट्राई कर सकते हो चाहो तो। और यहाँ से डिजोन टियोन वेबस्टर, डिजोन चार्ल्स आपको ओवर कंप्लीट करते हुए दिखेंगे। ओके, ओपनिंग बॉलिंग गोविया, ब्रायन और डेजन चार्ल्स, डेथ में डेजन चार्ल्स, टियोन वेबस्टर और क्यों निसाक करते हुए दिखेंगे। ये सीरीज से पहले के प्लेयर्स के रिकॉर्ड रिव्यू कर सकते हो, कुछ भी प्लेयर ऐड होता है आना, रिकॉर्ड समझ लेना और उसके बाद उसको चाहो तो ट्राई कर सकते हो। फटाफट चलते हैं DREAM11 टीम में। अब तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना और जुड़ जाना Telegram Channel. दोस्तों फिलहाल जो मेरा टीम रहेगा उसमें मुझे विकी सेक्शन में देखो, विकी में जे मिल्स मिल रहा है, मैं क्यों सोचूं यार बॉलिंग करेगा पार्ट टाइम, तो मैं ले लिया अपनी टीम में। हाँ यहाँ पे सोचना पड़ेगा क्योंकि डैनियल विलियम्स ने भी लास्ट मैच में पॉइंट्स दिया था और ये ड्रीम टीम का पार्ट था, चौंतीस पॉइंट, ये बैटिंग से ओपन कर रहे थे और विकी भी कर रहे थे भाई। ये बात सही है कि यहाँ पे थोड़ा कन्फ्यूजन हो सकता है। डिलॉन जेएफसी भूटान हर डेटिंग करेंगे, कमिल पुरान, डिजॉन चार्ल्स, ट्यून वेबस्टर का रोल इस मैच में सबसे इंपॉर्टेंट मुझे दिख रहा है, ठीक है। मेरा प्रिडिक्शन है कि ये अच्छा करेगा। टेरेंस हिंस हाँ सही खेल रहा है। यहाँ से दोस्तों शेफर्ड को तो लूँगा ही नहीं, ये क्यों निसाक को लेने का मन है बट फिलहाल नहीं लेता क्योंकि ओपोनेंट के पास आ, दोस्तों क्यों निसाक अभी तो ओवर ही कंप्लीट नहीं करा रहा है। दोस्तों यहाँ से ब्रायन चार्ल्स लेना जरूरी है, रख लिया अपनी टीम में। चेरस जगत से जरूरी आएगा। अकीम चैंडलर ओवर करा रहा है, ठीक है, ओवर का कंफर्मेशन है तो फिलहाल मैंने रख लिया, ठीक है। क्यों निसाक बॉलिंग अच्छा कर रहे हैं बट हाँ विकेट लेस जा रहे हैं तो फिलहाल मैंने नहीं लिया। लीच को क्यों बॉलिंग नहीं मिल रहा है समझ नहीं आ रहा है, जब मिलेंगे तब से शायद ट्राई करने लगेंगे। तो कैप कॉम्बिनेशन में मेरा कौन रहेगा, टेरेंस हिंस बहुत ही कंसिस्टेंट परफॉर्मर है और मैं टीओ वेबस्टर के साथ जा रहा हूँ। देखो यही मेरा कैप्टन वाइस कैप्टन कॉम्बिनेशन रहेगा। टीओ वेबस्टर को आप कैप्टन भी बना सकते हो, मुझे सॉलिड लग रहा है इस मैच में। फिलहाल ये रहेगा कवरेज। नेक्स्ट मैच का अपडेट डेमो टीम के साथ मिलते हैं हम लोग मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। तब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करो, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो और जुड़ जाओ टेलीग्राम। Thank you दोस्तों, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे।